बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति KamalNandLalkeMahaUpay जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाए, सिर्फ astro tak पर। तभी तो आपसे कहता हूं कि astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और कमल नंदलाल तो ये कहता ही है कि शेयर तो बनता है, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत बड़ा काम करता है, बहुत बड़ा। आपका एक शेयर आपके जीवन में सुख, समृद्धि और सौभाग्य लेकर आएगा ही आएगा। लेकिन जो आपके शेयर को देख रहा है वो व्यक्ति कितना लाभान्वित होगा जानते हैं? उस व्यक्ति के जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को आप मिटा पाएंगे। बड़े पुण्य का काम करेंगे, इसलिए पुण्य ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं, अपने घर का वास्तु या ऑफिस का वास्तु दिखाना चाहते हैं, या किसी जटिल समस्या में फंसे हुए हैं जिसका सरल समाधान चाहते हैं, तो सीधा आ जाइए हमारी वेबसाइट www.astrotak.com पर। सीधा मेरे प्रोफाइल पर आकर सर्विस सेलेक्ट कीजिए, वहीं से ही मुझे सीधा कॉल मिला लीजिए, मुझे आपके कॉल का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए अब कमल नंदलाल के महा उपाय में हम सबसे पहले बात करेंगे आज के विशेष विषय पर। देखिए, गणेश चतुर्थी आने वाली है और गणेश चतुर्थी को क्या कहते हैं? कलंक चतुर्थी। और माना जाता है कि इस दिन गणपति का महोत्सव भी होता है, क्योंकि उनका बर्थडे भी इसी दिन है। तो 11 दिवसीय, इस बार 10 दिन का होगा, लेकिन वैसे 11 दिवसीय जो है वो गणपति महोत्सव रहता है। और आज का हमारा विशेष उपाय भी गणपति बप्पा से संबंधित ही है। जी हाँ, गणेश चतुर्थी पर एक घास से जीवन के सारे संकट होंगे साफ। घास से बहुत सारी चीज़ें साफ होंगी। तो आइए इस बारे में जानते हैं। और घास कौन सी, गणेश जी से उनका क्या संबंध, पंडित जी ये क्या क्या चीज़ें बोल रहे हैं, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, अभी हम डिस्कस करते हैं इस बारे में। देखिए, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी पर गणेश चतुर्थी पर्व मनाए जाने का विधान शास्त्रों ने दिया है। शास्त्रों के अनुसार देवी पार्वती एक समय पर अपने शरीर से मैल उतार रही थी आटे से, और फिर वो स्नान पे जा रही थी, तो उन्होंने पूरा एक आटे से और अपने शरीर के मैल से जो एक गुड्डे को बनाया, एक पुतले को बनाया और उसे गणपति का रूप दे दिया और उसे द्वारपाल बना दिया। बोला, हे द्वारपाल, तुम्हारा नाम, उन्हें पुत्र कहकर संबोधित किया, विनायक उनका नाम रखा और कहा तुम द्वारपाल हो। जब बालक द्वारपाल ने महेश्वर यानी कि स्वयं पार्वती के पति भगवान शंकर को पार्वती के कक्ष में जाने से रोक लिया, तब महेश्वर तो महेश्वर है, संपूर्ण संसार उनके अधीन है, सबको मारने का काम उन्हीं का ही है, क्योंकि वो तो महेश, महेश ही है, स्वयं मृत्यु के देवता हैं, कालाधिकाल हैं वो। तो महेश्वर ने अपने त्रिशूल से विनायक जी का गला काट दिया। महेश्वर के निर्देश पे जब पार्वती रुद्र हो गई, है ना, जब पार्वती ने अपने पुत्र को मरा हुआ पाया, उसका गला कटा हुआ पाया, और तो पार्वती क्रोधित हो गई, तांडव करने लगी और काली का रूप लेने लगी। तब महादेव ने उन्हें शांत किया और तब महेश्वर ने श्री हरि से कहा कि आप उत्तर दिशा की तरफ जाइए, है ना, और जो सबसे पहला मिले उसका सर काट दीजिए। तो भगवान विष्णु निर्देश था भगवान शंकर का, तो गए उत्तर दिशा की तरफ और वहाँ पर सबसे पहले हाथी दिखाई दिया, तो उन्होंने हाथी का सर काट दिया और गज का सर काट कर ले आए। अब महेश्वर ने भी, यानी कि महादेव ने गज के मस्तक को, हाथी के मस्तक को बालक जो विनायक है उसके सर पर, उसके धड़ पर लगाया और उसे पुनर्जीवित किया, क्योंकि वो तो स्वयं महामृत्युंजय है, मृत्यु भी उन्हीं के अधीन है। त्रिदेव यानी कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश सहित सभी 33 कोटि देवी देवताओं ने गणेश को प्रथम पूजनीय, और उनका नाम भी गण और एश इसी वजह से पड़ा क्योंकि भगवान शंकर के जितने भी गण हैं उनके अध्यक्ष हैं वो, उनका नाम है गणाध्यक्ष। तो उनका नाम गणेश भी इसी पड़ा क्योंकि गणों के ईश्वर हैं वो, लॉर्ड ऑफ द गणा ऑफ द लॉर्ड शंकर। सबसे प्रथम अगर गण माने जाते हैं भगवान शंकर के तो गणेश जी माने जाते हैं। और सभी त्रिदेवों ने, ब्रह्मा विष्णु महेश ने और सभी देवताओं ने मिलकर उनको प्रथम पूजनीय और विघ्न विनाशक होने का वर दिया। और ये सब कुछ हुआ था विनायक चतुर्थी के दिन। तो इसी दिन शास्त्रों में गणेश चतुर्थी को कलंक चतुर्थी भी कहा है, क्योंकि अब अलग-अलग किंवदंतियाँ आने वाले दिनों के अंदर हम इसके बारे में भी आपसे डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो है कलंक चतुर्थी कहलाती है और गणेश पुराण जो है उसके अनुसार गणेश जी द्वारा चंद्रमा को श्रापित किया गया था। ये भी आपको स्टोरी बाद में बताऊंगा। इस दिन चंद्रमा के दर्शन करना निषेध माना गया है और माना जाता है कि इस दिन अगर कोई चंद्रमा के दर्शन कर लेता है तो उस पर कलंक लग जाता है, और तो और छोड़िए भगवान कृष्ण पर भी लग गया था, क्योंकि ईश्वर के नज़रों में सब बराबर है, चाहे वो भगवान हो, चाहे इंसान हो, चाहे शैतान हो। तो जो नियम है प्रकृति का वो नियम है, तो वो आपको कहानी भी सुनाएंगे। लेकिन गणेश चतुर्थी के दिन मध्याह्न के समय में दोपहर को 12 बजे पीला कपड़ा बिछाकर गणपति की मिट्टी की मूर्ति की स्थापना करने का विधान शास्त्रों में दिया गया है। और इस बार मैं आपसे ज़रूर कहूँगा, गणेश चतुर्थी पर चंद्रमा को बिल्कुल मत देखिएगा, अन्यथा मिथ्या आरोप लग सकता है। जो चीज़ आपने की ही नहीं उसका आप पे आरोप लग जाएगा।
और विशेष इस दिन के कुछ उपायों से विशेष तौर से संकटों का नाश होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि संकटों का जीवन से कैसे नाश होगा, कैसे सारे संकट साफ होंगे और घास एक कौन से साफ करेगी। तो साहब घास है ये दूर्वा, जिसको हम कहते हैं हरिदूब, है ना। तो क्या करना आपको, मौली जो होती है, लच्छा होता है, उसके अंदर 21 दुर्वा बांध लीजिए और इसका मुकुट बनाकर गणपति के या गणेश जी के मस्तक पर, सिर पर बांध दीजिए मंदिर में जाकर, और एक विशेष मंत्र का जाप कर लीजिए। इसे गणेश गायत्री कहा जाता है। ओम गजाननाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। दंती इसलिए क्योंकि उनका दांत टूटा हुआ है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ओम गजाननाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। आश्वस्त कर रहा हूँ आपसे, किसी भी प्रकार का संकट जो है वो निश्चित समाप्त होगा। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro Tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि हम सभी का आने वाला जो कल है वो सुखद हो, सुंदर हो, स्वर्णिम हो। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।